नमस्ते, तो आज एक और रीडिंग करने वाले हैं, देखते हैं आपके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है, क्या सोच रहे हो आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। फोकस करना है आपको अपने पार्टनर के ऊपर, लाइक करना है, यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड ज़रूर ज़रूर सेंड करना है। सबसे पहला कार्ड ही यहाँ पर बता रहा है कि इस इंसान ने कितना दर्द, कितनी तकलीफ, कितनी पीड़ा आपको दी है। ये भली भांति जानता है इस बात को कि इसने आपका दिल तोड़ के रखा है, आपको दुख दिया है, परेशान किया है आपको। और जिस तरह से आप एनर्जी आई है ना गाइस, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई, यहाँ पर दो कार्ड मिल चुके हैं। एक तरफ ये इंसान बहुत अट्रैक्शन फील कर रहा है आपके लिए, जानता है इस बात को कि इसने आपको कितना दुखाया है, ये जानता है इस बात को कि आज भी आपको कितना दर्द, कितनी पीड़ा दे रहा है। तो जो एहसास इसको हो रहा है कि इसने कितना दुख दिया है आपको, पता है, जानता है, फिर भी ये अपने ईगो में आ रहा है, अट्रैक्शन फील कर रहा है आपके लिए, ठीक है। और सफलता चाहता है, इस रिश्ते में सक्सेसफुल होना चाहते हैं आपके person. Six of wands, king of wands, Aries, Leo, Sagittarius राशि है, ठीक है। और जिस तरह से आप एनर्जी है गाइस, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इस इंसान ने आपको ऑप्शन के तौर पर रखा, ठीक है। यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स है और उसके नीचे है टू ऑफ पेंटिकल्स। किसी किसी के लिए हो सकता है कि आपके पर्सन ने आपको ऑप्शन के तौर पर रखा है, हो सकता है आपके पर्सन के पास दो दो ऑप्शन है। एक तरफ तो ये इंसान आपके लिए बहुत ज़्यादा सोच रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इनको जॉब नहीं है, करियर में कुछ कर नहीं पा रहे हैं, या घर वाले दूसरा ऑप्शन हो सकते हैं। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि इस इंसान ने किसी और की वजह से आपको छोड़ दिया है, ठीक है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई है, टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है यहाँ पर, ठीक है। जिस तरह से आप एनर्जी आ रही है गाइस, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन, किंग ऑफ वॉन्ड्स और क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, दोनों जोड़ी की जोड़ी यहाँ पर आई है। दोनों एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन तो फील करते हो, ठीक है। और दोनों की जोड़ी भी परफेक्ट है, एक दूसरे के लिए ही बने हो। जैसे कि जब आप दोनों एक साथ आते हो तो जैसे कि आप दोनों की जोड़ी एक दूसरे के लिए ही बनी है, ऐसे आप दिखाई देते हो। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आप दोनों की जो पर्सनालिटी है बहुत ही अट्रैक्टिव है, आपके पर्सन की भी पर्सनालिटी बहुत अट्रैक्टिव है, आपकी भी, ठीक है। और यहाँ पर जो नजर आ रही है, उनको पता है कि जैसे आप दोनों मेड फॉर ईच अदर हो, एक दूसरे के लिए ही बने हो, फिर भी ऐसी बातें है कि इस इंसान ने आपके दिल को दुखाया है, इस इंसान ने बहुत कुछ ऐसा किया है जिसके बाद आज आप इस हाल में हो, ठीक है। और क्या है देखते हैं। देखो यहाँ पर कैसे फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। इसने जो गलतियाँ की है, पछतावा भी तो इसको हो रहा है। देखो जजमेंट की एनर्जी है। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे जो इनजस्टिस आपके साथ हुआ है, खुद ईश्वर आपके साथ जस्टिस करेंगे। उस सुप्रीम पावर पर आपको भरोसा रखना है और आपके साथ जस्टिस होकर रहेगा।
और क्या है, जिस तरह से आप एनर्जी है, इस इंसान का जो कंट्रोलिंग नेचर है, जो हमेशा चिड़चिड़ करना, आपके ऊपर गुस्सा करना, नाराज़ होना, छोटी छोटी बातों को लेकर खुद की चलाना, मतलब आपने कुछ बात करने की कोशिश की लेकिन इस इंसान ने कुछ सुना नहीं, ठीक है। यहाँ पर बात यह है कि इस इंसान का स्वभाव भी बहुत जिम्मेदार हो सकता है इस relationship में जो प्रॉब्लम हुई है उसके लिए, क्योंकि इसको कुछ बोलो इससे बर्दाश्त नहीं होता है। ये आपको बहुत कुछ बोल लेगा, ये आपकी इंसल्ट भी करेगा टाइम पर, ठीक है, लेकिन अगर इसको आप कुछ बोल दो तो इससे बर्दाश्त नहीं होता है। ये इसकी प्रॉब्लम है, फिर ये गुस्से में आ जाता है, ठीक है। तो इसकी ये प्रॉब्लम है, ईगो बहुत ज़्यादा है इसके अंदर, अपने आप को बहुत ज़्यादा स्मार्ट समझता है। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन को लगता है कि उससे स्मार्ट तो इस दुनिया में कोई और है ही नहीं, उससे होशियार तो कोई और उस दुनिया में है ही नहीं। तो वो अपने आप को ग्रेट समझने में इतना ज़्यादा मशगूल है, अपने आप की तारीफ़ करने में इतना ज़्यादा मशगूल है कि आप क्या फील कर रहे हो, आपको किस तकलीफ़ में उसने डाला है। कभी-कभी तो ये सोचने के लिए भी उसके पास वक्त नहीं है, इतना ज़्यादा वो बिजी है खुद की तारीफ़ करने में, खुद की वाह वाह करने में, ठीक है। कोई इसकी तारीफ़ करे तो ये पेड़ पर चढ़ जाता है, चने के पेड़ पर चढ़ <laughs> और लोग भी इसकी तारीफ़ कर देते हैं। फिर इसको और ज़्यादा ऐसा फील होता है कि हाँ यही ग्रेट है सबसे। कुछ ऐसी पर्सनालिटी आपके पर्सन की हो सकती है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि जिस तरह से आप एनर्जी आई है कि पर्सन के दिल में आज भी आपके लिए प्यार है, लेकिन जो हालात यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, इस इंसान की खुद की गलतियों की वजह से आज आप दोनों दूर हो, स्पष्ट तरीके से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसको देखो, कभी-कभी जब ये इंसान अकेला होता है तो इसको पता है कि इसने क्या गलतियाँ की हैं, उसको रिग्रेट भी होता है, लेकिन जैसे ही वो दूसरों के कांटेक्ट में आता है, जैसे ही लोग उसकी तारीफ़ करना शुरू कर देते हैं, ये भूल जाता है सब कुछ। इसको लगता है कि हाँ यही सही है, यही ग्रेट है और आप गलत हो। और क्या है देखते हैं। प्यार यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, इतना ज़्यादा जो प्यार है यहाँ पर, और इसने जो आपका दिल तोड़ा है इसको रिजेक्शन का भी डर है, ठीक है। इतना ज़्यादा जो ईगो है इसमें, इसको लगता है अगर ये कॉल करेगा और आपने इसका कॉल नहीं उठाया तो फिर इसको तो बड़ी प्रॉब्लम होगी, इसका ईगो हर्ट हो जाएगा अगर ऐसा हुआ तो। तो रिजेक्शन के डर से भी कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन आपसे बात नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा डल और बहुत बोरिंग सा फील कर रहे हैं। देखो बॉटम में भी क्या है, फोर ऑफ पेंटाकल्स। इस इंसान के मन में बहुत कुछ है आपसे शेयर करने के लिए, आपसे बात करने के लिए, लेकिन नहीं करते, कंट्रोल कर लेता है इंसान, ठीक है। आपकी एनर्जी देख लेते हैं, आप किस एनर्जी में हो।
सबसे पहला ही कार्ड यहाँ पर द हायरोफेंट की एनर्जी है गाइस। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो, ठीक है, आपका ईश्वर पर, उस सुप्रीम पावर पर भरोसा भी है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं कि जिस तरह से आप एनर्जी आ रही है, आपको डर लगता है कि इस इंसान के घर वाले इसके लिए कोई और रिश्ते ढूंढ रहे हैं, या आप दोनों की शादी नहीं होगी, या आपको ऐसा लगता है कि इंसान अपने घर वालों से आपके लिए स्टैंड ही नहीं लेगा। किसी किसी के लिए हो सकता है कि आपके लिए रिश्ते आ रहे हैं, कोई शादी को लेकर बात हो रही है, या अगर इस इंसान से आपने शादी की बात की तो हो सकता है इस इंसान ने आपका दिल ही तोड़ दिया, आपको इग्नोर कर दिया, कुछ ऐसी बात है। शादी को लेकर आप कुछ सोच रहे हो, या कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आपको पता है कि इसके पास दो दो ऑप्शन है, एक तरफ इनका परिवार, एक तरफ इनका करियर, एक तरफ आप, ऐसा कुछ लोगों के साथ रेजोनेट होगा और बैलेंस नहीं कर पा रहे हो आप, ठीक है। और द्विधा परिस्थिति आपकी भी हो रही है, परेशान आप भी हो रहे हो कि पता नहीं क्या होगा, ठीक है। आपको लगता है कि इस इंसान ने जो एफर्ट डालने चाहिए इस रिश्ते में, ये इस इंसान ने वो एफर्ट डाले नहीं है। आपको लगता है कि जल्द से जल्द इसने इस रिश्ते में एफर्ट डालने चाहिए, आपके लिए एक्शन लेना चाहिए, आपको कॉल करना चाहिए, मैसेज करना चाहिए, बात करनी चाहिए आपसे, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपको पता है कि इंसान अपने बिजनेस में या अपने जॉब में जो कुछ भी इंसान करते हैं अपनी लाइफ में, उसमें बहुत बिजी है, आपको पता है। और कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आपको लगता है कि इस इंसान ने आपको अवॉइड करने के लिए अपने आप को काम में बहुत बिजी कर लिया है, ठीक है। ऐसे भी यहाँ पर कुछ लोग हैं। यहाँ पर है टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न। आपके पर्सन को भी पता है कि उन्होंने जितने एफर्ट डालने चाहिए थे इस रिश्ते में उतने एफर्ट डाले नहीं हैं। ये टेन ऑफ कप्स की एनर्जी है। आप तो शादी की ही बात करना चाहते हो, आपके मन में तो शादी को लेकर ही बार बार थॉट्स आ रहे हैं। आप कंप्लेशन चाहते हो गाइस, आपको इस इंसान से कुछ नहीं चाहिए, बस इस इंसान से कमिटमेंट चाहिए। शादी की बात करेगा ये इंसान तो आपको अच्छा लगेगा, ये इंसान अपने घर वालों से आपके लिए बात करेगा तो आपको अच्छा लगेगा, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं रहा है और आपको डर लग रहा है जो इसके पास दो दो ऑप्शन है इसकी वजह से। आप शादी को लेकर बहुत ज़्यादा ड्रीम कर रहे हो, ठीक है, और कंप्लेशन आप चाहते हो। आप इस इंसान के साथ दुनिया घूमना चाहते हो, बहुत हैप्पी रहना चाहते हो। दो दो कार्ड, तीन तीन कार्ड यहाँ पर शादी के आगे देखो, ये भी शादी का कार्ड है, ये भी शादी का कार्ड है, ये भी शादी का कार्ड है। इतनी ज़्यादा जो आपके मन में ख्याल आ रहे हैं शादी के। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आपको लगता है कि इस इंसान के घर वाले नहीं मानेंगे, इस इंसान के घर वाले जो है हो सकता है पुराने ख्यालात के हो, हो सकता है उनको पसंद नहीं है, लव मैरिज वगैरह उनके घर में चलता नहीं है। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हो सकते हैं कि ये दिक्कत है यहाँ पर, और इस वजह से आपके मन में एक द्विधा परिस्थिति है, एक डर है कि क्या आप दोनों की शादी होगी कि नहीं होगी।
क्या इनके घर वाले मानेंगे कि नहीं मानेंगे? शादी को लेकर ही आप में से बहुत लोग सोच रहे हो और जो एफर्ट नहीं डाल रहे आपके पर्सन, जो एक्शन नहीं ले रहे आपके लिए, इस वजह से आप परेशान हो। आपको ऐसा लगता है इंसान हमेशा अपने काम में बिजी रहता है, आपको वक्त नहीं देता है। या आप में से कुछ लोग ऐसे हैं कि आप अपने आप को बिजी कर रहे हो अपने काम में, आप अपने फाइनेंस के ऊपर, अपने करियर के ऊपर फोकस करना चाहते हो, ठीक है। आपको ऐसा लगता है कि जब तक कमिटमेंट नहीं मिलता है आप इस इंसान के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, जब तक इस इंसान के घर वाले नहीं मानते हैं आप इस इंसान के ऊपर विश्वास नहीं कर सकते। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पर है कि आपको इस इंसान के ऊपर भरोसा नहीं रहा है। जिस तरह से इस इंसान ने आपको ऑप्शन के तौर पर रखा, जिस तरह से इसने आपका दिल तोड़ा, जिस तरह से इसने आपको अवॉइड किया, आपका अब इस इंसान के ऊपर भरोसा नहीं रहा है। आपको ऐसा लगता है कि जब ये इंसान अपने परिवार से मिलाएगा आपको, तब आपका विश्वास होगा, जब भी इंसान आपको कमिटमेंट देगा तब आपका विश्वास होगा। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं कि आप इस इंसान के ऊपर भरोसा नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। टेन ऑफ सोर्स, वही तो आप इस इंसान के ऊपर भरोसा ही नहीं कर पा रहे हो। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं, या तो ऑलरेडी आपको धोखा मिला है, रीडिंग की शुरुआत ही थ्री ऑफ सोर्स से हुई है और आपकी जो फीलिंग देखी हमने तो यहाँ पर है टेन ऑफ सोर्स। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके साथ कोई धोखा हुआ है और आप उसमें से उभर नहीं पा रहे हो। आप एक न्यू बिगिनिंग फिर भी चाहते हो, आप फिर भी फिर भी अगर ये इंसान आपके लिए कमिटमेंट देगा तो फिर भी आप इस इंसान के साथ शादी करना चाहते हो। जो ये इंसान आपको छोड़कर चला गया आपकी ज़िंदगी से दूर, आप परेशान हो। कुछ लोग तो यहाँ पर ऐसे कि आपका हाल डिप्रेस सा हो गया है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे भी हैं कि जो इस इंसान ने गलत किया आपके साथ, अब आप लेट गो करना चाहते हो, या तो उस व्यक्ति से लेट गो करना चाहते हो या तो उस पास्ट से लेट गो करना चाहते हो जो पास्ट आपको परेशान कर रहा है, ठीक है। कुछ लोग तो यहाँ पर ऐसे है कि जो इस इंसान ने धोखा दिया है आपको, वो दर्द तकलीफ आपसे बर्दाश्त नहीं हो रही है। समझ में नहीं आ रहा है आपको कि आप इसमें से कैसे बाहर निकले, समझ में नहीं आ रहा है आपको कि आपको लेट गो कैसे करना है। क्या है आपके लिए गाइडेंस इस वक्त? कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि अगर आप सफलता चाहते हो ना गाइस, तो हो सकता है कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आपके आसपास कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत नेगेटिव हो सकते हैं, जो बहुत छल कपट करते हो ऐसे हो सकते हैं। और इस वजह से हो सकता है कि आपके आसपास कोई ऐसे छल कपट करने वाले लोग हैं, इस वजह से आपकी सफलता में जैसे कि कोई अटकाव आ रहे हैं, ठीक है, रुकावटें आ रही हैं। आपको अपनी इनर वॉइस सुनना है, चाहे जो हो जाए। कोई आपको कितना भी मिसगाइड करने की कोशिश करे, कोई आपको कुछ भी बताने की कोशिश करे, आपको खुद के ऊपर विश्वास रखकर अपनी इनर वॉइस को सुनना है, ना कि दूसरों की बातों में आपको आना है। क्योंकि आपके आसपास ऐसे लोग हैं जो छल कपट करते हैं आपके साथ, बातें छुपाते हैं आपसे, ठीक है। तो ये भी एनर्जी यहाँ पर है।
आ, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोग तो आप ऐसे कि आपकी खुद की बड़ी द्विधा परिस्थिति हुई है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, आपकी आंखों पर जैसे पट्टी है, वापस वो एनर्जी के आपके पास दो दो ऑप्शन हो सकते हैं, या इस इंसान के पास जो दो दो ऑप्शन हैं, आप इसके बारे में सोच सोच कर बहुत परेशान हो रहे हो कि पता नहीं क्या होगा। जो होगा अच्छे के लिए होगा, जो भी होगा ईश्वर ने कुछ ना कुछ सोच रखा होगा आपके लिए। अगर कुछ बुरा भी हो रहा है आज तो उसमें भी आपकी भलाई है। पहले आप इस बात को जानो। कभी-कभी ज़िंदगी में ऐसे हालात होते कि हमने किसी का बुरा नहीं किया, ठीक है, फिर हमारे साथ बुरा क्यों हो रहा है, ये, ये सवाल हमें ज़रूर आता है। तो इसमें हिडन ब्लेसिंग्स को देखो, आपके साथ कुछ अच्छा ही करना है ईश्वर को, इसलिए कुछ गलत हो रहा है, उस गलत में भी आपका बेनिफिट है। तो आपको आने वाले समय में पता चल जाएगा कि अगर आपके जीवन में कुछ बुरा हुआ तो क्यों हुआ। अगर सुप्रीम पावर पर आप विश्वास रखते हो तो आपको आगे जाकर पता चलेगा कि आपके लाइफ में जो बुरा हुआ है तो वो क्यों हुआ, उसका होना क्यों ज़रूरी था। अगर वो बुरा नहीं होता तो फिर आज आप कहीं नहीं होते। इतना ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हो, जैसे आंखों पर पट्टी बंधी है, जैसे किसी के पास दो दो ऑप्शन है, चाहे वो करियर को लेकर हो, चाहे इस रिश्ते को लेकर हो, कोई टेंशन हो, चाहे जो भी है, दो दो थॉट्स आपके दिमाग में चल रहे हैं। अब पहले तो अपने आप को शांत करो, जो होगा आपके भले के लिए होगा, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई है। Like share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।